अब बच्चों तुम ऐसे देखो, यहाँ पे हमारे पास क्या है कि यहाँ पे हमारे पास x minus mod x is greater than zero, तो क्या होना चाहिए, x is greater than mod x। इसका मतलब क्या होना चाहिए कि जो y is equal to x का जो कर्व है वो मॉड x के कर्व से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा कि हमें उस, मेरी बात को ध्यान से सुनो, हमें उस x को कंसीडर करना है, x का वो इंटरवल लेना है जिस इंटरवल में जो x y is equal to x का curve y is equal to mod x के कर्व से ग्रेटर हो, इक्वल भी नहीं चलेगा, ग्रेटर चलेगा। तो y is equal to x का कर्व जब y is equal to mod x के कर्व से ग्रेटर होगा तो y is equal to x का कर्व क्या होगा, y is equal to mod x के कर्व से ऊपर होगा। अभी बताया ना, पहले एग्जांपल लिया था। तो अब हम लोग देखते हैं माइनस इंफिनिटी से, ये हमारा x डैश है, माइनस इंफिनिटी से हम जीरो तक आते हैं, तो माइनस इंफिनिटी से जीरो तक क्या है, ये वाला जो कर्व है ना, इंक्लूडिंग जीरो, जीरो को भी लेते हैं, तो जीरो पे मॉड एक्स और y is equal to x तो बराबर है, देख लो y is equal to x है हमारे पास और y is equal to mod x है। अगर तुमने x का वैल्यू जीरो लिया तो y का वैल्यू जीरो आएगा, यहाँ भी x का वैल्यू जीरो लो y का वैल्यू जीरो आएगा, यहाँ भी x का वैल्यू जीरो लो y का वैल्यू जीरो आएगा। इसका मतलब क्या, x is equal to zero पे y is equal to mod x and y is equal to x तो बराबर है, बट हमें इक्वल भी नहीं चाहिए, हमें y is equal to x, y is equal to mod x से ग्रेटर चाहिए। तो मैंने क्या बोला कि माइनस इंफिनिटी से जीरो लो, एक्सक्लूडिंग जीरो, तो y is equal to mod x का जो कर्व है ना, ये ये y is equal to, ये हमारा क्या है, y is equal to ये y is equal to x का कर्व है और ये दोनों कर्व मिलके क्या है, y is equal to mod x का कर्व है। तो ये जो y is equal to x का जो कर्व है y is equal to mod x के कर्व से नीचे है, तो क्या हो गया, x क्या हो जाएगा, लेस देन x। अगर मैं ऐसे लूं x belongs to minus infinity to zero, तो यहां से हमें क्या पता चलेगा कि जो मॉड x है ना वो x से ग्रेटर है। देख लो कोई भी तुम वैल्यू डाल के देख लो, कोई भी निगेटिव नंबर डाल के देख लो, माइनस टू ले लो तो माइनस टू डालो तो माइनस टू का मॉड क्या होगा, two, two is greater than minus two, करिए ना सेटिस्फाई। और x is equal to zero पे क्या होगा, ये क्या इंप्लाई करेगा, मॉड x और x बराबर हो जाएगा। और अगर हमने x का वैल्यू जीरो से इंफिनिटी लिया तो ये क्या इंप्लाई करेगा कि जो मॉड x का कर्व देखो, मॉड x का कर्व और y is equal to x का कर्व क्या एक ही लाइन है, यही लाइन है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, mod x is equal to x हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लो कोई भी पॉजिटिव नंबर ले लो, मान लो तुमने फोर ले लिया तो यहाँ पे देख लो फोर, फोर का मॉड क्या होगा, four, four is greater than four, ये दोनों इक्वल हो जाएगा। तो हमें क्या मिल रहा है कि ऐसे मिल रहा है x माइनस मॉड एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, x माइनस मॉड एक्स जो होगा हमारा, या फिर ऐसे तुम लिख लो कि x माइनस मॉड एक्स क्या होगा, जीरो होगा, या फिर तुम ऐसे देखो, ऐसे होगा ना, x is mod x is greater than x होगा, वही बात को लिख रहे हैं फॉर ऑल, या ऐसे लिख लो for all x belongs to minus infinity to zero, ठीक है। एंड मॉड एक्स क्या होगा, mod of x, mod of x is equal to x होगा at x is equal to zero, and mod of x क्या होगा, लेस देन एक्स होगा, <clears throat> mod of x less than equals to x होगा, क्या होगा at for all, sorry this is for all x belongs to zero to infinity, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि जो x है ना वो मॉड x से या तो मॉड x के या तो इक्वल होगा या तो उससे लेस होगा। बट हमें क्या चाहिए, अगर ये फंक्शन डिफाइंड होना होगा तो हमें क्या चाहिए कि x को ग्रेटर देन मॉड x होना चाहिए। जो ये, ये, ये तो पॉसिबल ही नहीं है किसी भी x के लिए, इसीलिए डोमेन क्या आ गया फंक्शन का, और ये डोमेन क्या आ गया फंक्शन का, फाइव, ठीक है। यहाँ तक तो बात क्लियर है। अब बच्चों आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, f x is equal to one upon root under x plus mod x. तो फिर हमारे पास स्क्वायर रूट है, डिनोमिनेटर में है, तो स्क्वायर रूट के अंदर जो लिखा है वो क्या होना चाहिए, x plus mod x greater than x plus mod x, वो क्या होना होगा, ग्रेटर देन जीरो। तो देख लो यहाँ पे हम फिर हमने लिया, ये तो हमारा क्वेश्चन नंबर टू हो गया सॉल्व। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू देख लो, x plus mod x है, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, मॉड x क्या होता है, x होता है if x is greater than equals to zero, minus x होता है if x is less than equals to zero. x plus mod x क्या होगा, x plus x होगा when x is greater than equals to zero, ठीक है। अगर x हमारा ग्रेटर देन या इक्वल्स टू जीरो होगा तो सीधे मॉड हटा देंगे, और मॉड हटाने से पहले माइनस मल्टीप्लाई करेंगे, कब, जब हमने मान लिया कि x is less than zero, ठीक है। तो फाइनल हमें क्या मिला, x plus mod x किसके इक्वल मिला, टू एक्स के इक्वल मिला when x is greater than equals to zero, और जीरो के इक्वल मिला if x is less than zero. अब तुम ऐसे देखो, अगर तुमने x का वैल्यू पॉजिटिव लिया तो पॉजिटिव लोगे तो यहाँ डालोगे ना, x का वैल्यू अगर तुमने फोर लिया, और यहाँ पे क्या बोल रहा है हमारे पास, अभी अगर तुम मान लो कि x का वैल्यू तुमने फोर लिया तो टू एक्स क्या होगा, टू एक्स भी पॉजिटिव होगा, और अगर तुमने x का वैल्यू जीरो लिया तो यहाँ से भी जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो x का वैल्यू जीरो लिया तो x plus mod x का वैल्यू क्या होगा, x plus mod x का वैल्यू क्या होगा हमारे पास, जीरो। और अगर तुमने x का वैल्यू निगेटिव लिया, कोई भी निगेटिव रियल नंबर लिया, फॉर एग्जाम्पल माइनस फोर लिया, तो फिर x plus mod x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, जीरो। देख लो माइनस फोर डाल के, यहाँ माइनस फोर डालो, यहाँ माइनस फोर डालो, तो माइनस फोर प्लस फोर आ जाएगा जीरो। तो सारे निगेटिव रियल नंबर के लिए x plus mod x क्या होगा, ये जीरो होगा। और सारे पॉजिटिव रियल नंबर के लिए x plus mod x, सारे पॉजिटिव इंक्लूडिंग जीरो के लिए x plus mod x किसके इक्वल होगा, टू एक्स के इक्वल होगा।
ठीक है, ये बात आ गई समझ में। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, thus f x is equal to one upon root under x plus mod x assume real values if, ये जो हमारा एफ एक्स है ना, ये रियल वैल्यू, एफ एक्स का मतलब वाई रियल वैल्यू का एज्यूम करेगा when x plus mod x क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। इसका मतलब क्या होना चाहिए, x plus mod x positive कब होगा, देख लो x plus mod x यही होगा ना, जीरो और ग्रेटर देन जीरो और इक्वल्स टू जीरो के लिए पॉजिटिव कब होगा, ग्रेटर देन जीरो के लिए पॉजिटिव होगा। अगर तुमने यहाँ से x का वैल्यू जीरो लिया तो x plus mod x तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे क्या होना चाहिए, x plus mod x क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो पॉजिटिव कब हो रहा है, when x is greater than zero. जब हमारा x greater than zero हो रहा है तो फिर क्या हो रहा है, x plus mod x, ये देखो ना यार, x plus mod x क्या बोल रहा है, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अगर हमने x का वैल्यू यहाँ जीरो, जीरो के लिए कौन सा वैलिड ये है, अगर हमने x का वैल्यू जीरो डाला तो टू इंटू जीरो जीरो आ जाएगा, तो जीरो तो चलेगा नहीं। x plus mod x zero के इक्वल नहीं होना चाहिए, x plus mod x greater than zero होना चाहिए। तो x plus mod x है ना, यही है x plus mod x। तो x plus mod x जो है हमारा ग्रेटर देन जीरो कब होगा, x plus mod x greater than zero तब होगा जब x greater than zero होगा। x less than zero होगा तो फिर क्या होगा, x plus mod x zero हो जाएगा, और x equals to zero होगा तो x plus mod x zero हो जाएगा। Sorry, x less than zero होगा तो भी जीरो हो जाएगा, x equals to zero होगा तो भी जीरो हो जाएगा, और जब x positive होगा तो फिर x plus mod x क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। हमें क्या चाहिए, x plus mod x greater than zero चाहिए। तो x plus mod x greater than zero कब हो रहा है, when x is greater than zero, x is greater than zero, इसका मतलब x belongs to zero to infinity. तो डोमेन क्या हो गया इस फंक्शन का, जीरो टू इन्फिनिटी। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास। अब ग्राफिकल देख लो, ग्राफिकल बहुत ईजी है। यहाँ पे अगर हमारे पास ये जो फंक्शन है one upon root under x plus mod x, अगर इसको डिफाइंड होना है तो x plus mod x को क्या होना होगा, ग्रेटर देन जीरो। तो मॉड एक्स को क्या होना होगा, ग्रेटर देन माइनस एक्स। तो तुम ऐसे देखो, अब फिर तुम ग्राफिकली देखो, ग्राफ से जो होता है ना, बहुत सारे क्वेश्चन बहुत इजी और बहुत जल्दी सॉल्व हो जाते हैं। ये मॉड एक्स का कर्व है, ये हमारा जो है मॉड एक्स का कर्व है। इस लाइन के इक्वेशन को क्या बोलेंगे हम, y is equal to x। y is equal to x का पूरा लाइन नहीं है, सिर्फ आधा लाइन है। y is equal to x जो है एक्चुअली यहाँ नीचे भी है, ये जो लाइन है ना ये पूरा मिलके y is equal to x होगा। बट मॉड एक्स में क्या होता है, y is equal to x line कहाँ से कहाँ तक लेते हैं, किस इंटरवल में लेते हैं, जीरो टू इन्फिनिटी लेते हैं। और ये लाइन हमारा क्या है, y is equal to minus x। y is equal to minus x तो ये पूरा लाइन है, ठीक है। बट y ये y is equal to mod x में क्या करते हैं, y is equal to minus x वाला लाइन कहाँ से कहाँ तक लेते हैं, माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक लेते हैं, जीरो से पॉजिटिव इन्फिनिटी तक लाइन नहीं लेते, ठीक है। तो ये दोनों लाइन मिला के क्या हो गया, y is equal to mod x का कर्व हो गया, और ये पूरा लाइन क्या हो गया, y is equal to minus x का कर्व हो गया। अब हमें क्या चाहिए, x plus mod x क्या चाहिए, ग्रेटर देन जीरो चाहिए। तो यहां से हमें क्या मिला कि जो मॉड x है ना, वो क्या होना चाहिए? ग्रेटर देन माइनस एक्स होना चाहिए। या तो ऐसे बोल लो या x is greater than minus mod x बोल लो। ठीक है, तो हमने क्या किया, माइनस मॉड एक्स का तो हमें कर्व नहीं पता है, तो हमने लिखा इसको mod x is greater than minus x. तो मॉड एक्स माइनस एक्स से ग्रेटर कब होगा वो देख लो, ये लाइन है ना हमारा minus x, y is equal to minus x, और ये दोनों लाइन मिलके y is equal to mod x का कर्व है। तो अगर तुम माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो तक आते हो एक्सक्लूडिंग जीरो, तो y is equal to minus x तो क्या है, y is equal to minus x जो हमारा ग्रेटर है, ठीक है ना, ये लाइन है ना y is equal to, sorry minus infinity से जीरो तक क्या है, y is equal to minus x और y is equal to mod x क्या है, इक्वल है। यही लाइन है ना y is equal to minus x का, और यही लाइन है y is equal to, uh, mod x का। ये line y is equal to minus x का भी है, ये line y is equal to mod x का भी है। तो माइनस इन्फिनिटी से ग्राफ में देखो, माइनस इन्फिनिटी से जीरो अगर हम लेते हैं इंक्लूडिंग जीरो, तो ये लेते हैं एक्स का इंटरवल, तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा, माइनस एक्स जो है ये इक्वल है मॉड एक्स के, ठीक है। अगर हमने एक्स का वैल्यू जीरो से लेके इन्फिनिटी तक लिया तो देखो y is equal to x का कर्व ऊपर आ गया, y is equal to minus x का कर्व नीचे आ गया, तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा कि जो मॉड एक्स है ना वो ग्रेटर है माइनस एक्स से। तो यही तो कंडीशन हमें चाहिए, कहाँ मिल रहा है, x belongs to zero to infinity, तो डोमेन फंक्शन का क्या हो गया, जीरो टू इन्फिनिटी, ऐसे भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। अगर मान लो एफ एक्स और जी एक्स का कर्व दे रखा है, एफ एक्स अगर जी एक्स से ग्रेटर है तो एफ एक्स का कर्व क्या होगा, जी एक्स के कर्व से ऊपर होगा। हम लोग देख लेंगे कि कितने पोर्शन में एक्स के कितने पोर्शन में एफ एक्स जी एक्स के कर्व से ऊपर है। जिस पोर्शन में एक्स के जिस इंटरवल में एफ एक्स का कर्व जी एक्स के कर्व से ऊपर होगा, उस इंटरवल, उस इंटरवल ऑफ एक्स में एफ एक्स क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन जी एक्स हो जाएगा। जिस इंटरवल में, जिस एक्स के इंटरवल में एफ एक्स का कर्व जी एक्स के कर्व से लेस होगा, उस इंटरवल ऑफ एक्स में एफ एक्स क्या हो जाएगा, जी एक्स से लेस हो जाएगा। और जिस इंटरवल में एफ एक्स और जी एक्स इंटरसेक्ट करे या एफ एक्स और जी एक्स ओवरलैप करे, उस इंटरवल ऑफ एक्स में एफ एक्स और जी एक्स इक्वल हो जाएगा। यही बात बोला गया है, ठीक है। तो ये भी हो गया हमारा। <clears throat> Third में क्या आ रहा है हमारे पास, <clears throat> third हमारे पास क्या है, ये कुछ नहीं है, ठीक है। थर्ड में हमारे पास क्या है, जो हमारे पास फंक्शन है f x is equal to root under x minus mod x, ठीक है। अब तुम्हें पता होगा कि एक्स माइनस मॉड एक्स को अभी हम लोग पीछे क्या पढ़ के आए, ग्रेटेस्ट इंटीजर, ये fractional part of x, x minus mod x को बोला है ना फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स। तो हमें क्या पता है कि ये जो एक्स माइनस मॉड एक्स है ये कहाँ से कहाँ लाई करता है, ये वाई है ना, एक्स माइनस मॉड एक्स है, कहाँ से कहाँ, कहाँ से कहाँ लाई करता है, जीरो से वन के बीच में। इसका मतलब क्या है कि एक्स माइनस मॉड एक्स, तुम कोई भी एक्स का वैल्यू डालो, एनी रियल नंबर, ये एक्स माइनस जो मॉड एक्स होगा ना, ये या तो जीरो के इक्वल होगा या जीरो से ग्रेटर होगा, वन से लेस होगा। ग्राफ क्या होता है, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ क्या होता है, यही होता है ना फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ, यही होता है ना फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का कर्व।
यही होता है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का कर्व। तो ये हमारा क्या है, zero comma one, zero one two, minus one minus two, यही है y is equal to x minus greatest integer x, जिसको हम फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स बोलते हैं। तो हमें क्या पता चल गया कि जो फ्रैक्शनल y है इसका रेंज क्या होता है, y का जीरो से वन के बीच में होता है, ये ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है, ठीक है। तो हमारे पास क्या one upon root under x minus greatest integer of x, ये है ना हमारे पास। तो इसका मतलब है कि किसी भी एक्स के लिए जो स्क्वायर रूट के अंदर जो वैल्यू जनरेट होगा, जो वाई जनरेट होगा, वो वाई क्या होगा, जीरो से वन के बीच में होगा। तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, स्क्वायर रूट तो डिफाइंड हो जाएगा ना। स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, डिफाइंड हो जाएगा, because square root में क्या होना चाहिए, बस हमें स्क्वायर रूट के अंदर निगेटिव नहीं होना चाहिए। तो हमने क्या देखा कि हम कोई भी एक्स डालें तो ये जो x minus great, x minus greatest integer of x है, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये जो एफ एक्स है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं one upon root under fractional part of x. तो ये जो वैल्यू है ये कहां से कहां लाई करेगा, जीरो से वन के बीच में, इंक्लूडिंग जीरो एक्सक्लूडिंग वन, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि इस फंक्शन का डोमेन ऑल रियल नंबर हो जाएगा, कोई भी रियल नंबर डालो ये फंक्शन डिफाइंड होगा। Because हमें क्या है कि नहीं ऑल रियल नंबर नहीं होगा, जीरो को हटाना पड़ेगा, ठीक है। ऑल रियल नंबर नहीं होगा, जीरो हटेगा यार, because denominator zero हो जाएगा ना। तो हमारे पास एफ एक्स क्या हो गया, one upon root under x minus greatest integer of x, जिसको हमने बोला वन अपॉन यार जीरो हटेगा, ठीक है। तो हमें क्या पता है x minus greatest integer of x ये क्या होता है, less than one greater than equals to zero. फिर हमें ग्राफ से क्या पता है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ये फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ हमने बनाया था, उससे हमें क्या पता है कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ जीरो कहाँ होता है, इंटीजर इंटीग्रल वैल्यू पर जीरो होता है, माइनस टू पर जीरो होगा, माइनस वन पे जीरो होगा, जीरो पर जीरो होगा, वन पे जीरो होगा, टू पे जीरो होगा। इंटीग्रल पॉइंट पे क्या होता है, इंटीग्रल पॉइंट पर फ्रैक्शनल पार्ट एक्स क्या होता है, जीरो होता है। बट ये जो हमारा फंक्शन है ये तो डिनोमिनेटर में है, एक्स माइनस मॉड एक्स क्या होना चाहिए, ये जीरो नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव नहीं, नहीं होना चाहिए। तो हमें ये देखना है कि x minus greatest integer of x zero कहाँ है। तो x minus greatest integer of x का वैल्यू जीरो कब होगा, for all x belongs to Z. तो हमारा डोमेन फंक्शन का क्या हो जाएगा, ऑल रियल नंबर से सिर्फ जेड हटा दो। अगर तुमने पूरे रियल नंबर से जेड हटा दिया तो क्या हो जाएगा कि ये फंक्शन जो स्क्वायर रूट का वैल्यू होगा वो कहां से कहां लाई करेगा, जीरो से वन के बीच में, एक्सक्लूडिंग जीरो, फिर जीरो नहीं आएगा। तो फिर कोई बात नहीं, स्क्वायर रूट डिफाइंड है, पॉजिटिव है ना जीरो से वन के बीच में, तो स्क्वायर रूट डिफाइंड है, तो फिर एफ एक्स डिफाइंड है, एफ एक्स डिफाइंड है तो वाई डिफाइंड है, वाई डिफाइंड है तो फंक्शन डिफाइंड है, ठीक है। तो डोमेन हो गया आर माइनस जेड। एक तो ये रास्ता हो गया। दूसरा रास्ता क्या हो गया कि तुम ऐसे देखो, x minus greatest integer of x को क्या होगा, ग्राफिकली अगर देखते हैं तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, इक्वल्स टू जीरो भी नहीं होना चाहिए, तभी जाके क्या होगा, ये स्क्वायर रूट डिफाइंड होगा। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या होना चाहिए, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स जो होगा वो लेस होना चाहिए किससे, एक्स से। तो हमने एक कर्व ड्रॉ किया y is equal to greatest integer x का, एंड एक कर्व ड्रॉ किया y is equal to x का, और देख लिया। तो ड्रॉ करते हैं, तो यहाँ पे देखो ये y is equal to x का कर्व है, जीरो पर जीरो है, यही होता है ना। उसके बाद क्या है, ये हमारा हो गया एग्जैक्टली वन, ये हमारा हो गया एग्जैक्टली यहाँ टू हो जाएगा। ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, टू कॉमा टू, ये पॉइंट, ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री कॉमा थ्री, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, टू कॉमा टू, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, वन कॉमा वन, ठीक है ना। तो ये y is equal to x he line पे लाई करेगा, ये जो पॉइंट है, because y is equal to x line पर x और y equal होता है। अब ये पॉइंट क्या है हमारा, माइनस वन कॉमा वन, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का कर्व कैसे होगा, ऐसे, ठीक है। ये हमारा माइनस वन हो गया, ये जीरो हो गया, ये वन हो गया। उसके बाद बताओ कर्व कैसे होगा, ये पॉइंट हमारा minus one minus two, minus two से माइनस वन के बीच में कर्व हमारा ऐसे चलेगा, ठीक है। माइनस टू पर, माइनस टू से माइनस वन के बीच में होगा माइनस टू, ऐसे कर्व हो गया। फिर आ जाओ यहाँ पे, ये वाला हमारा पॉइंट हो गया माइनस थ्री, तो एग्जैक्टली इसके ऊपर होल होगा, ऐसे करवाएगा ना ये ग्रेटेस्ट इंटीजर का। तो अब तुम देखो कि ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स को क्या होना होगा, लेस देन एक्स होना होगा, ठीक है। तो तुम ऐसे देखो, ये line y is equal to x का है, और ये जो लाइन है ना, ये जो लाइन देख रहे हो ना आप, ये लाइन ये किसका है? ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ एक्स का। तो तुम देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ एक्स जो है ना y is equal to x line के, ये सारे कर्व है ना ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स के। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ एक्स जो है y is equal to x line से हमेशा नीचे है, ठीक है? सिर्फ़ एक पॉइंट पर इक्वल है। किस पॉइंट पर इक्वल है? सारे इंटीग्रल वैल्यू पर इक्वल है। माइनस थ्री पे, माइनस टू पे, minus one, zero, one, two, three पे इक्वल है। बाकी सब सारे रियल नंबर पे, इस रियल नंबर ज़ीरो से वन के बीच में कोई भी रियल नंबर देखो, ये y is equal to x का कर्व है और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर का नीचे है। वन से टू के बीच में देखो, ये हमारा y is equal to x का कर्व है, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर x का कर्व है, नीचे है। सिर्फ़ इक्वल कहाँ पे? इंटीग्रल पॉइंट पे। ठीक है, और हमें क्या चाहिए? Greatest integer of x less than x चाहिए। तो लेस देन एक्स कहाँ आ रहा है? All real number except integral point ठीक है, लेस देन एक्स कहाँ आ रहा है? All real number of x except except integral point. तो हमारा डोमेन फ़ंक्शन का क्या हो गया? All real number minus z, यही हमारा फ़ंक्शन का डोमेन हो गया। सारे रियल नंबर को लेना है एक्सेप्ट इंटीग्रल पॉइंट। ठीक है, तो यहाँ ये भी ग्राफिकली क्लियर हो गया होगा। अब इसी बात को यहाँ पे बताया गया, देख लो ग्राफ से बताया गया है तुम लोगों को। देखो क्लियरली फ्रॉम the, ये तो ग्राफ मैंने बना दिया y is equal to x का और y is equal to greatest integer x का बना दिया।